जरा सोचों के आम दुनिया से कटी हुई एक सीक्रेट जगा पर कुछ लोगों को छोटे उम्र से ही खुंखार योध्धा बनने की ट्रेनिंग दी जाए एक ऐसा योध्धा जो अकेला ही सौ के बराबर हो कुछ ऐसा ही होता है हमारी आज की कहानी में कहानी की शुरवात होती है एक टैटू की दुकान में जहां एक बुढ़ा आदमी एक गैंक्स्टर के कंधे पर टैटू बना रहा था अचानक गैंक्स्टर के चेले ने उसे एक लिफाफा दिया जिसमें से काली रेट बाहर निकली उन गुंडों को इसका मतलब नहीं पता था लेकिन उसे देखते ही वो बुढ़ा आदमी वहीं जमा का जमा रह गया उसने बताया की काली रेट का मतलब है कि दुनिया के सबसे खतरनाक निंजा आने वाले हैं कई साल पहले उसका सामना इन योधाओं से हुआ था और वो जानता है कि ये कितने खुंखार होते हैं फिर उसने अपनी छाती का बरसों पुराना घाव दिखाया असल में इस बूढ़े आदमी का दिल दाई तरफ है और यही कारण था कि वो निंजा के उस वार से बच गया था अचानक एक आदमी का सर धर से अलग हो गया और चारों तरफ डर का महौल पहल गया तभी छट से एक तार गिरी और उसने एक आदमी को ऊपर खीच लिया जब वो वापस आया तो उसके शरीर के टुकडे हो चुके थे यह निंजा हमेशा अंधेरे में छिपकर वार करते थे और एक ही पल में उन्होंने वहाँ खून की नदियां बहा दी जब सब मर गए तो निंजाज अंधेरे से बाहर निकले इसके बाद हमें जापान की ओजूनू पीड़ी की कहानी बताई गई यह खुंखार निंजाज की पीड़ी है जिनका सरदार है लौड ओजूनू यह लोग दुनिया भर से बच्चे इखटा करते हैं और कड़ी ट्रेनिंग के बाद उन्हें निंजा बनाया जाता है इन निंजाज के बारे में दुनिया के सभी बड़े लोग जानते हैं लेकिन आम जनता को इनकी कोई भनक नहीं कोई भी इन्हें 100 किलो सोना देकर किसी का भी कतल करवा सकता है ओजूनू पीढी सदियों से अंधेरे में काम करती आ रही है बताया जाता है कि रश्यन प्रेजिडेंट और जापान के प्रधान मंतरी की मौत के पीछे भी इनका ही हाथ था एक दिन लौड ओजूनू राइजो नाम के एक बच्चे को वहाँ लाए उसके माबाप ने उसे लावारिश छोड़ दिया था इसलिए ओजूनू से अपने साथ ले आया ओजूनू को मन ही मन में लगा कि ये बच्चा आगे चल कर इस पीढी का सरदार बनेगा इसी वज़े से उसकी काफी सक्त ट्रेनिंग होने लगी दस साल की उम्र तक उसके शरीर पर कई घाव थे जो उसे गलतियों की सजा के तोर पर मिरे थे उनके मताबिक एक निंजा को हमेशा चिप कर रहना चाहिए इसलिए राइजो को लकडी की जमीन पर चलवाया जाता और अगर हलकी सी आवाज भी हुई तो उजूनू उसके पैर पर जोर से वार करता रात को वो दर्द की वज़े से सो तक नहीं पाया लेकिन तभी किरिको नाम की एक लड़की ने आकर उसके घाव पर मरहम लगाई वो भी उसकी तरहा निंजा ट्रेनिंग ले रही थी वहाँ सबको सिखाया जाता था कि किसी भी तरह के इमोशन्स को अपने अंदर से निकाल कर फैंट दो लेकिन किरिको सबसे अलग थी उसे लोगों को मारना बिलकुल गलत लगता था जैसे जैसे वक्त बीटा गया राइजो और किरिको बड़े होते गए लेकिन दोनों में कोई खास बातचीत नहीं हुई वो दोनों सिर्फ दूर से ही एक दूसरे को देखते थे राइजो अब ओजूनू पीड़ी का सबसे काबल निंजा बन गया था लेकिन अपने सीनियर ताकेशी का सामना करते हुए वो हार गया क्योंकि ताकेशी ने धोखे से वार किया था उसे बचाने की जगा ओजूनू ने राइजो को ही कमजोर कहकर बेईज़त कर दिया उसने राइजो के पेट में अपनी उंगलियों से जोर्दार वार किया और वो बेचारा दर्द से करहाने लगा अगली सुभा उजूनू ने देखा कि राइजो फिर से ट्रेनिंग के लिए तयार था उसकी लगन देखकर उजूनू काफी खुश हुआ जल्द ही राइजो ने अपने सारे विरोधियों को आँख बंद करके भी हरा दिया लेकिन किरिको को वहां की मारा मारी अब भी पसंद नहीं थी राइजो अक्सर उसे समझाता था कि अगर उजूनू को पता चल गया तो वो किरिको का दिल निकाल लेगा फिर किरिको ने कहा लेकिन मेरा दिल तो तुम्हारे पास है तो कोई कैसे निकालेगा एक दिन किरीको को चाकू से किसी को मारने का टास्क मिला जब किरीको से ये नहीं हुआ तो उजूनू ने उसके चेहरे पर चाकू मार कर उसे पिंजरे में बंद कर दिया रात को राइजो छिप कर उससे मिला और उसे पानी पिलाया कुछ दिन बाद एक रात को किरी को दिवार फांद कर भागने लगी उसने राइजो को भी अपने साथ बुलाया लेकिन राइजो उजूनू के लिए वफादार रहा आखिरकार वो पकड़ी गई और अब उसे मौत की सजा होनी थी ताकेशी ने सब के सामने उसके दिल पर वार करके उसे मार डाला उस दिन राइजो के अंदर भी कुछ मर गया लेकिन वो फिर भी उजूनू से जुडा रहा इसके कुछ साल बाद बहलिन में मीका नाम की एक लड़की को निंजास के होने के कुछ सबूत मिले इन सबूतों को लेकर वो अपने बॉस मैजलो के पास पहुँची लेकिन मैजलो ये मानने को तयार नहीं था कि ऐसे निंजास मौजूद हैं जिनके बारे में सिर्फ बड़े लोग ही जानते हैं इसलिए मीका ने उसे सबूत दिखाए कि बड़े लोगों का पैसा इधर उधर होने में और कई नेताओं की मौत में निंजास का ही हाथ है अब मैजलो ने इसके बारे में और जानने का फैसला किया उन्हें पता चला के सेबैटिन नाम की एक जासूस ने भी ऐसे सबूत इखठा किये थे लेकिन जल्द ही उसे काम से निकाल दिया गया और किसी ने उसका खून कर दिया था उधर राइजो भी किसी खास काम के लिए बर्लिन में था वो एक सुनसान से घर में अकेला था और हर सुभा कड़ी ट्रेनिंग करता एक दिन वो कपड़े धोने की दुकान पर गया जहां उसे एक औरत दिखी उसे देखते ही राइजो समझ गया कि वो भी एक निंजा है उसी वक्त दोनों ने एक दूसरे पर वार किया और एक जबरतस लड़ाई शुरू हो गई कुछ देर बाद हमने देखा कि राइजो उस लड़की को एक वाशिंग मशीन में भरके चला गया था उधर मीका उस जासूस की पतनी से मिलने पहुँची जिसे निंजाज के सबूत मिलने पर मार दिया गया था उस औरत ने बताया कि यूँ तो उसका पती काफी हिम्मत वाला था लेकिन उस घटना के बाद वो इतना डर गया कि घर के हर खिड की दर्वासे पर कम से कम दो ताले लगा कर रखता घर के हर कोने में रोश्नी रहती थी उसने परचाईयों के लिए कोई जगा छोड़ी ही नहीं कि कहीं कोई निंजा ना आ जाए लेकिन उस रात जब वो आये तो बत्तियां अपने आप ही बंध होने लगी अगले दिन मीका के ओफिस में एक ओफिसर आया क्योंकि वो ऐसी चीजों के बारे में जादा सोच रही थी जो उसके काम की थी ही नहीं उस रात मीका ध्यान से घर लोटी लेकिन उसने देखा कि पूरी गली में ही लाइट नहीं थी वो फिर भी अपने घर में घुसी और उसी वक्त एक निंजा ने उस पर हमला कर दिया हैरानी की बात तो ये थी कि एक दूसरे निंजा ने उसकी जान बचाई और सारी कातलों को खत्म कर दिया ये कोई और नहीं बलकि राइजो ही था हमने देखा कि इस से पहले अपने मिशन पर राइजो ने अपना सारा गुस्सा निकाला और बड़ी बेरहमी से उस आदमी का कतल कर दिया इस मिशन के बाद वो छट पर बाकी निंजास से मिलने गया लॉड उजूनू ने कहा कि उसे राइजो पर गर्व है लेकिन अचानक राइजो ने उस पर हमला कर दिया और उसकी आँख और चेहरे को ची डाला उसके साथ के निंजास ने लीडर पर हमला करने की वज़े से उसे काफी जखमी करके चट से नीचे पैंक दिया खुश किस्मती से राइजो पानी में गिर कर बच निकला उस दिन के बाद राइजों ने निंजाज के खिलाफ काम करना शुरू कर दिया और उनके हर मिशन को चौपट किया उसने मीका की जान भी इसलिए बचाई थी इसके बाद दूनों एक होटल में पहुँचे और अपने कपड़े बदले क्योंकि निंजाज खास सूंगने की शक्ती से इंसानों तक पहुँच जाते हैं फिर मीका ने मैजलो को बताया कि वो तो राइजो के साथ है लेकिन मैजलो को तो राइजो को पकड़ने के ओर्डर्स मिले थे वो जानता था कि राइजो उनका दुश्मन नहीं है लेकिन उसे ओर्डर्स तो मानने ही होंगे इसलिए जब मैजलो, मीका और राइजो से मिलने गया तो पुलीस ने उसे बंदी बना लिया फिर उसे एक सुनसान जेल में कैद करके जंजीरों से बांध दिया गया जब मीका को बता चला कि इसमें मैजलो भी मिला हुआ है तो वो उससे बात करने गई लेकिन मैजलो उसे रिहा करने के लिए हरगिस राजी नहीं हुआ क्योंकि राइजो जेल में ही निंजाज से सुरक्षित रह सकता है रात को मीका राइजो को पानी पिलाने गई लेकिन फिर राइजो कहने लगा कि निंजाज किसी भी वक्त यहां आ जाएंगे मीका ने मैजलो को भी सावधान करने की कोशिश की लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी अचानक लाइट्स चली गई और निंजाज अंधेरे से बाहर निकले उन खतरनाक योधाओं के सामने जाबास सैनिकों की फौज और उनके हत्यार भी कम पड़ गए तभी मीका ने राइजो की जंजीरे खोल कर उसे रिहा कर दिया फिर उसने निंजाज का मुकाबला करते हुए मीका को भाग जाने को कहा हाला कि राइजो उजूनू पीड़ी का सबसे बहतरी निंजा था लेकिन इतने सारे निंजाज को एक साथ संभालना उस पर भी भारी पड़ रहा था अंत में राइजो और ताकेशी लड़ते हुए सड़क पर पहुँच गए ताकेशी अपनी तलवार से राइजो का काम तमाम करने ही वाला था कि मीका ने पीछे से अपनी गाड़ी से उसे टकर मार दी फिर वो राइजो को होटेल में ले आई हाला कि राइजो काफी जखमी था लेकिन वो डॉक्टर के पास जाने को राजी नहीं हुआ मीका कमरे में बेहोश पड़े राइजो के पास बैठ गई मीका ने अपनी जान बचाने के लिए राइजो का शुक्री आदा किया फिर उसने एक ट्रैकिंग डिवाइस निकाला जिससे मैजलो को उसकी लोकेशन का पता चल जाए लेकिन पुलीस के आने से पहले ही निंजा जा गए और राइजो को उठा कर ले गए जब पुलीस पहुँची तो वहाँ सिर्फ मीका थी उसने बताया कि 10 मिनट पहले ही वो लोग राइजो को वहाँ से ले गए उधर राइजो को लॉड उजूनू के सामने पेश किया गया उसने राइजो को माफी मांगने का आखरी मौका दिया लेकिन राइजो ने कहा मैं जोकेगा नई साला इससे उजूनू का गुस्सा साथवे आसमान पर पहुँच गया क्योंकि कुछ साल पहले तक तो उसने सोचा था कि यही लड़का आने वाले समय में पूरे कभीले का सरदार बनेगा उसने राइजो को किरिको की जगा खड़ा किया और फिर अपनी उंगलियों से तीन बार खतरनाक वार किये आम तोर पर उजूनू के एक ही वार से लोग मर जाते थे लेकिन राइजो ने तो बस खून की उल्टी की उसके साथ साथ ट्रैकिंग डिवाइस भी बाहर आ गया उसी वक्त मीका ने पूरी पुलिस फॉज के साथ हमला करके खलबली मचा दी कई निंजाज धमाकों में मारे गए इस खूनी जंग में दोनों तरफ से कई लोग शहीद हुए वहीं राइजो को ताकेशी और उसके आदमियों ने घेर लिया राइजो ने आव देखाना ताव और एक एक करके सब को धूल चटा दी फिर ताकेशी और राइजो आमने सामने आए और अपना पूरा जोर लगा दिया आखिरकार जीत राइजो की हुई और उसने ताकेशी के शरीर का एक हिस्सा काट फैंका अब बारी थी ओजूनू की उसने देखा कि ओजूनू एक कमरे में आराम से बैठा था वहीं बाहर जबरदस धमाके हो रहे थे अचानक ओजूनू हवा में ही गायब हो गया और राइजो के पीछे के अंधेरे से निकला सिर्फ एक धक्के से उसने राइजो को हवा में उड़ा दिया फिर दोनों ने अपनी तलवारे निकाली और एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए उजूनू ने एक बार फिर उसे माफी मांगने का मौका दिया और कहा कि वो राइजो का बाप है वो ही उसे वहां लेकर आया था और बच्पन से आज तक पाला है लेकिन राइजो ने जवाब दिया कि वो किसी का बेटा नहीं और उजूनू को खत्म करके ही वो आजादी की पहली सांस लेगा फिर वो उजूनू पर लपक पड़ा लेकिन वो एक बार फिर से गायव हो गया तभी मीका राइजो की मदद करने पहुँची मौका देखकर उजूनू ने पीछे से मीका की चाती के तलवार आर पार कर दी ये देखकर राइजो को याद आ गया कि कैसे इन दरिंदों ने उसके बचपन के प्यार किरिको को मा डाला था गुस्से से भर कर राइजो ने एक ही जटके में अपनी तलवार से ओजूनू के तीन टुकडे कर दिये राइजो मीका को बाहर लाया और डॉक्टर्स ने उसे देखा पदा चला कि मीका का दिल दरसल दाई और है इसलिए वो बच जाएगी आखिरकार राइजो ने अकैडमी की दिवार फांदी और वैसा ही किया जैसा किरिको चाहती थी इस तरहां वो किरिको को अपने दिल में बसाई वहां से चला गया क्या तुमने किसी को सचे दिल से चाहा है और अगर हाँ तो तुम्हारा प्यार मुकमल हुआ या नहीं कमेंट्स में जरूर बताना